Hi everyone, welcome to dakshin swad. तो आज का हमारा रेसिपी है Mampazha pulissery या पके आम का करी, ripe mango curry. ये केरल का बहुत ही एक स्पेशल करी है जो कि दही और नारियल का एक स्पेशल पेस्ट डलकर बनता है। तो चलो देखते हैं Mampazha pulissery कैसे बनाते हैं। Mampazha pulissery बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पका आम लिया हुआ है। अगर आप बड़ा आम ले रहे हो तो आप उसको छोटे-छोटे पीसेस में काट कर डाल सकते हो, और अगर आप छोटे-छोटे आम ले रहे हो तो आप एज it is ही उसमें डाल सकते हो छिलका निकाल कर। उसके बाद हमें चाहिए एक tablespoon red chilli powder, एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, तीन हरी मिर्च, करी पत्ता, एक बड़ा चम्मच चीनी और स्वाद अनुसार नमक। अब ग्राइंड करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप कद्दूकस किया हुआ नारियल, एक टेबलस्पून जीरा, करी पत्ता और आठ छोटी प्याज लिया हुआ है। उसके बाद हमें चाहिए एक कप दही और तड़के के लिए एक टेबलस्पून तेल, एक टेबलस्पून सरसों, एक टेबलस्पून मेथी दाना, एक टेबलस्पून methi powder, करी पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च। तो सबसे पहले हमें एक बर्तन में हमने जो आम लेके रखा हुआ है इसको छोटे-छोटे पीसेस में आप काट कर इसमें डाल दीजिए। उसके बाद उसमें एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून Red chilli powder और करी पत्ता और हरी मिर्च, एक टेबलस्पून चीनी और स्वाद अनुसार नमक। इतना डालकर हमें इसको अच्छी तरह कुक करना है। तो कुक करने के लिए आप आधा कप पानी भी इसमें डालकर इसको अच्छी तरह कुक कर लीजिएगा। तो जब तक ये कुक हो जाएगा हम अपना नारियल का जो पेस्ट हमें बनाना है वो बना के आते हैं। तो नारियल का पेस्ट बनाने के लिए एक मिक्सी के जार में एक कप कद्दूकस किया हुआ नारियल, एक टेबलस्पून जीरा, छोटी प्याज और करी पत्ता और थोड़ा पानी डालकर हमें इसको अच्छी तरह फाइन पेस्ट ग्राइंड करना है। बिल्कुल अच्छी तरह इसको ग्राइंड करना है। तो मैं इसमें थोड़ा और पानी डालकर इसको अच्छी तरह ग्राइंड कर कर लाती हूँ। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह फाइन पेस्ट ग्राइंड हो गया है अभी। अब इसको हम एक बर्तन में हटाकर रख देंगे। अब हमने जो आम को कुक करने के लिए रखा हुआ था वो अच्छी तरह अभी कुक हो गया है। तो हल्का हल्का सा हम उसको मैश कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हम हल्का हल्का सा, बहुत ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ उसमें आम के चंक्स भी पड़े रहने चाहिए और कुछ हम मैश भी कर देंगे। तो अभी देख सकते हो मैंने इसको मैश कर दिया है। अब हम इसमें अभी ये अच्छी तरह कुक हो गया है। अब हम इसमें हमने जो नारियल का पेस्ट ग्राइंड करके रखा हुआ है वो डाल देंगे। अब आपको एक बात ध्यान रखना है, इस वक्त से आपको गैस जो है बिल्कुल धीमी आंच में रखना है। जब से आप नारियल का पेस्ट डालोगे बिल्कुल धीमी आंच में रखना है, बिल्कुल भी ये बॉईल नहीं होना चाहिए। अगर बॉईल हो जाएगा तो आपका करी जो है वो खराब हो जाएगा। अब हमें इसमें एक कप दही डालकर इसको अच्छी तरह सारा अच्छी तरह मिला लीजिएगा। तो गैस जो है बिल्कुल धीमी आंच में रखिएगा, बिल्कुल भी ये बॉईल नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना है बस। उसके बाद हम गैस से उतार कर नीचे रख देंगे। तो इस वक्त आप नमक और चीनी दोनों चेक कर कर डाल सकते हो। कुछ आम ऐसे होते हैं कि बहुत ज़्यादा मीठा होता है, तो उसके लिए आप चीनी उसके हिसाब से डाल सकते हो। अब इसमें फाइनली एक टेबलस्पून methi powder जो रखा हुआ है वो डालकर हम इसको गैस से उतार देते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कीजिएगा। अब तड़के के लिए एक बर्तन में एक टेबलस्पून तेल डालकर उसमें सरसों डाल दीजिए। सरसों थोड़ा स्प्लेटर होने के बाद उसमें एक टेबलस्पून मेथी दाना, उसके बाद दो सूखी लाल मिर्च, इसको आप थोड़ा सा हिला दीजिए। उसके बाद इसमें करी पत्ता, तो करी पत्ता भी डालकर अच्छी तरह इसको सौटे कर लीजिए। तो हमारा तड़का यहाँ पर बिल्कुल तैयार है। तो हमने जो करी बना के रखा हुआ है उसमें तड़का डालकर अच्छी तरह सारा मिक्स कर लीजिए। तो हमारा Mampazha pulissery in kerala style बिल्कुल यहाँ पर तैयार है। बहुत ही यम्मी टेस्ट है। आप इसको गरम-गरम चावल के साथ सर्व कर सकते हो। बहुत ही यूनिक टेस्ट है, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग साउथ इंडियन रेसिपी के साथ आपसे फिर मिलूंगी। तब तक थैंक यू एंड बाय।